नमस्कार दोस्तों स्वागत करता हूँ आप सभी को टेकिराच यूटूब चैनल पर आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप ICICI बैंक या फिर किसी भी बैंक से लोन केसे ले सकते हैं पेसे बजार वेबसाइट के मदद से तो दोस्तों जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अन तक जरूर देखेगा और यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है दिये गई डिटेल्स पर कंटिक करें और आज ही अपना वेबसाइट बनवाए थैंक यू तो दोस्तों सबसे पहले आपको क्या करना है आपको आना है पैसेबाजार.com वेबसाइट पे इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा वहाँ पे क्लिक करके भी आ सकते हो और वहाँ पे क्लिक करने से पहले आप ये वीडियो को देख लीजे ताकि आपको complete process समझ में आए तो दोस्तों सबसे बेले तो आपको क्या करना है वेबसाइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे काफी सारा option दिखाए दे रहा है जैसे कि credit card, personal loan, business loan काफी सारा option दिखाए दे रहा है आपको क्या करना है यदि आप business loan लेना चाहती है तो business loan पे क्लिक करना है तो लेकिन फिलाल हम जो है personal loan पे क्लिक करेंगे ठीक है तो personal loan कैसे लेते हैं वही हम देखेंगे दोस्तों आप किसी भी bank से जो है आप किसी भी bank के जरिये से यहाँ पे loan ले सकते है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर अभी आपको क्या करना है आपको यहाँ पर अभी select करना है आपका desire loan amount यानि कि आपको कितना loan लेना है वो आपको यहाँ पर select करना है उसके बाद में आप salary यानि कि महिने में salary लेके काम करते हो या फिर business owner हो या फिर आप professional doctor या फिर charter accountant हो तो आपको वो select कर लेना ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पे आपका monthly income कितना है वो आपको यहाँ पे भरना है ठीक है उसके बाद में आपका mobile number भरना है mobile number दोस्तो invalid mobile number मत देना क्योंकि आपको एक OTP आएगा वो यहाँ पे आपको भरना होगा ठीक है तो आपका सही mobile number दीजेगा यहाँ पे उसके बाद में आपका city भर दीजे और आपका salary आपके से लेती हो आपको salary किस प्रकार से आपको प्राप्त होता है bank transfer के जरिये से आपको salary मिलता है या फिर check के जरिये से या फिर cash के जरिये से वो आप यहाँ पे select कर लिजे उसके बाद में आप salary कौन से bank account में लेते वो bank account आप यहाँ पे select कर लिजेगा उसके बाद में आपको यहाँ पे अपना पूरा नाम भरना होगा और आपका gender आप select कर लिजे महीला है तो female या फिर male ठीक है उसके बाद में आपको यहाँ पे अपना pin code बरना होगा उसके बाद में यहाँ पे आपको अपना pen card number बरना होगा दोस्तो pen card number mandatory है यह आपको बरना ही है यह नहीं बरने से आप आगे proceed कर नहीं पाएंगे यह आप भर दीजे उसके बाद में यहाँ पर आपको date of bird select कर लेना है उसके बाद में अपना email id बढ़ना है और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर जो है आपको एक code मिलेगा आपका mobile number में वो code आपको यहाँ पर भर देना है ठीक है जैसे आप यहाँ पर mobile number भर देते आपके mobile number पर एक code आएगा verification code यहाँ पर भर दीजे वो 4 digit का code भरने के साथ साथ आपका verification code verify दिखाएगा उसके बाद में आपको क्या करना है यहाँ पर आपको mark कर देना है वहाँ पर mark करने के बाद आपको proceed पर click करना है ठीक है तो दोस्तों जैसे आप इस page पर आते हैं या फिर आप भर सकते हो यही से उसके बाद में आप जो है फिलाल कोई EMI आप पे करते हो या फिर credit card से loan लिये हो वो पे करते हो तो महिने में कितने करते हो आप यहाँ पर select कर लिजेगा ठीक है जो घर है वो आप रेंट में लिया हुआ है या फिर आपने खरीदा हुआ है जो भी है या पे पेइंग केस्ट है वो सारा कुछ आप select कर लिजेगा ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि मुझे दो bank यहाँ पर loan दे रहा है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर मुझे एक ICICI दे रहा है यहाँ एक cash 90 दे रहा है ठीक है और महिने का कितना पढ़ता है EMI 1770 तो यहाँ पर interest rate है 16.50% और processing fee यानि की 1125 प्रोसेस करने के लिए एक बार के लिए ही मुझे देना होगा ठीक है तो दोनों में चाहो तो मैं जो भी ले सकता हूँ और यह long period के लिए तो मैं यह लेना पसंद करूँगा ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर क्या होता है कि मुझे तो सिर्फ दो ही शो कर रहा है यह state के accordingly और आपके credit score के accordingly आपको यहाँ पर bank शो करेगा ठीक है ऐसा भी हो सकता है कि आपको यहाँ पर आपके state के accordingly और यहाँ पर आपके credit score के accordingly आपको कोई भी bank शो नहीं कर रहा है कहीं बार ऐसा भी होता है कि आपका जो है credit report सही नहीं है score सही नहीं है तो ये page में आपको बताए जाएगा कि इन लोगों के जो भी आपने जो भी details भराएं उसके according लिए आप जो है loan के लिए eligible नहीं हो ऐसा message भी आपको यहाँ पर दिखा सकता है किस वज़े से available नहीं है या फिर आप जो भी आपका जो भी आपका request है वो आप यहाँ पर call करके उनसे बात कर सकती हो तो यह दिए आपका इस प्रकार से option आता है that means आप eligible हो तो आपको select करना है ठीक है तो दोस्तों अभी आपको क्या करना है simply यहाँ पर चाहती हो तो आप बढ़ा सकती हो यहाँ पर आपका जो tenure है आप जो EMI देना चाहती हो maximum 6 साल के लिए आप EMI लेकिन इंट्रेस थोरा ज्यादा बढ़ जाता है तो यहाँ पर हम select करते हैं दोस्तों ICICI का हम select करते हैं तो यह instant approval है ठीक है 50,000 का है interest rate is 16.50% और यहाँ पर आप देख सकते हो कि यह 3 साल का tenor रहेगा ठीक है processing fee 1125 और EMI मुझे महिने पे 1770 रुपया मुझे देना होगा ठीक है तो दूस्तों चलिए हम fill up कर लेते हैं फटा फट यहाँ पर फर्स नेम आपको fill up करना है last name और gender आपको select करना है address line, line 2 select करना है city, pin code और यहाँ पर आपका profession select करना है यदि आपका profession available नहीं है तो other select कर लिजे उसके बाद में यहाँ पर आपका company select करना है और designation आपका select करना है other select कर लिजे simply उसके बाद में यहाँ पर 3 years पहले से ही select हो रहेगा यहाँ पर आपको मन सेलेक करना है और यहाँ पर भी आपको मन सेलेक करना है उसके बाद में office का address आपको बढ़ना है लाइन टूपे भी बढ़ दीजिए उसके बाद में आपका state और city उसके बाद में आपका office का pin code और office का std code भी बढ़ना होगा office का landline number आपको बढ़ना है और finally आपका pen card number यहाँ पर बढ़ना है ठीक है तो यह सारा कुछ बढ़ने के बाद में आपको क्या करना है आपको simply जो है यह mark कर देना है और submit button पर click कर देना है ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर जो ही जैसे आप submit button click करते हो आपका जो है यह loan जो है आपका जो है यह submit हो जाएगा और पैसेbazar.com जो है वो आपका form को receive करेगा और उसके बाद में आपको एक call आएगा पैसेbazar.com का तरफ से और आपको कुछ verification के लिए बातचीत पूछा जाएगा सवाल पुछा जाएगा और आपका जो है bank loan जो है वो approve कर दिया जाएगा ठीक है तो approve होने के बाद में दोस्तों जो है आप अपना loan जो है वो ले सकेंगे तो दोस्तों इस प्रकार से आप आसानी के साथ पैसेbazar.com में आके आप चेक कर सकती हो आप eligible हो की नहीं bank loan के लिए और आप किस प्रकार से apply कर सकती हो यह सारा कुछ आप यहाँ पे पैसेbazar में आके कर सकती हो यदि आपको और भी कुछ परिशानी होती है यहाँ पर अप्लाई करने के लिए और कोई भी परिशानी आती है आपका bank available नहीं है तो यहाँ पर टूल फ्री नंबर पर कोल कर सकते हैं ओपर पर दिया हुआ है ठीक है और मैं डिस्क्रिशन पर भी दे दूंगा यह टूल फी नंबर आप चाहँ तो पेसे बाजार टीम से डारेक्ट कंटेक करके आप पूच सकते हो तो दोस्तों इस परकार से आप किसी भी bank का loan आप apply कर सकते हो पेसे बाजार website के जरिये से तो दोस्तों मुझे पुरा उमीद है कि आपको इस वीडियो पसंद आया होगा वीडियो पसंद आया तो एक like कीजिएगा चैनल को subscribe कीजिएगा और वीडियो को share कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ तो मिलते अगले वीडियो में अभीके लिए इतना ही till देन बाबाई